सर, हम बचपन से एक बात सुनते आ रहे हैं कि मूंगफली खाने से खांसी होती है या जिनको ज़्यादा खांसी है वो मूंगफली का सेवन ना करें, ऐसा क्यों? सर, मूंगफली तो वैसे सर्दियों के मौसम में आती है, लेकिन आजकल पूरे साल भर मूंगफली अवेलेबल होती है। मूंगफली को अलग अलग तरीके से लोग खाते हैं, कोई मूंगफली की नमकीन खाता है, कोई अलग चीज़ें बनाता है। बहुत से लोग ऐसे हैं जो मूंगफली को भिगो कर भी खाते हैं सुबह, कच्ची मूंगफली को भिगो दिया सुबह खाते हैं। और बहुत से लोग peanut butter भी खाते हैं। लेकिन आप ये बताइए कि जिस मूंगफली को हम अपने बचपन से खाते आ रहे हैं, वो मूंगफली किन किन बीमारियों में फायदेमंद है?
हिमांशु जी, कोलेस्ट्रॉल दो तरह का है, एक गुड कोलेस्ट्रॉल, एक बैड कोलेस्ट्रॉल।
हाँ जी। जी।
और मूंगफली के सेवन से बैड कोलेस्ट्रॉल कम और गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है।
हम्म।
दूसरा, इसके अंदर अनसैचुरेटेड फैटी एसिड काफ़ी है, जिसके कारण हमारा कोलेस्ट्रॉल लिपिड बैलेंस रहता है। दूसरा, इसके अंदर इस तरह के एंटीऑक्सीडेंट हैं, जो व्यक्ति नियमित रूप से मूंगफली का सेवन करे उसको कैंसर की संभावना कम होती है।
मतलब एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज है।
एंटी कैंसरस प्रॉपर्टीज इसके अंदर बहुत अच्छी है।
हम्म।
और ये मूंगफली ऐसी चीज है, यदि आप एक मूंगफली खाओगे तो दूसरा खाने का अपने आप मन करेगा।
जी।
अमीर लोग काजू, बादाम, पिस्ता इत्यादि का सेवन करते हैं, लेकिन ये आम आदमी के लिए ड्राई फ्रूट्स की रानी है।
कह सकते हैं गरीबों का बादाम है मूंगफली।
गरीबों का बादाम नहीं, ये आम आदमी का बादाम है।
हम्म।
गरीब तो सिर्फ, अब मैं आपको क्या कहूं कि गरीब के लिए नहीं, अगर अमीर भी इसकी एक दाना खाना शुरू करेगा, इसको खाता ही रहेगा।
हम्म।
तो ये आम आदमी का एक तरह से भोजन है, भोजन तो नहीं कहूंगा, ड्राई फ्रूट्स है।
हम्म।
और जो व्यक्ति इसको खाता है उसको इसके लाभ भी बहुत मिलते हैं। जो व्यक्ति इसको सेवन करे उसकी हड्डियां मजबूत बनती हैं। दूसरा, साउथ में आपने देखा होगा कि मूंगफली का तेल भी बहुत ज़्यादा लोग प्रयोग करते हैं, जिसके कारण वहाँ हार्ट की समस्या कम से कम होती है।
हाँ। हम्म।
हमारे यहाँ नॉर्दर्न साइड में हम बाजार का घी इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, और बाजार का घी भी ऐसा घी जो बार बार प्रयोग होता रहता है, तलते रहते हैं, उसके फायदे कम नुकसान ज़्यादा है, क्योंकि वो किस तरह का घी बना नहीं कह सकते। लेकिन मूंगफली का तेल हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक है। इसके सेवन से कम से कम मैं इतना कह सकता हूँ कि लिपिड हमारा बैलेंस रहता है और कहीं कोई किसी प्रकार की हार्ट की समस्या हमको नहीं सताती।
हम्म।
दूसरा, ये बहुत पौष्टिक होती है। जो व्यक्ति इसको खाता रहे उसके शरीर की ऊष्मा अच्छी बनी रहती है। आप ये देखेंगे कि बाजार से यदि आप एक अंडा लें और उस अंडे की कीमत की आप मूंगफली खरीद लें।
हम्म।
जितने का सपोज दस रुपए का एक अंडा आया तो आप दस रुपए की मूंगफली ले लें। और मूंगफली यदि आप सेवन करेंगे, जितना अंडे में और दूध में मिलाकर संयुक्त रूप से protein होगा, उससे कहीं ज्यादा protein इसके अंदर है।
हम्म।
और इसके सेवन से हमारे शरीर के अंदर ऊष्मा बढ़ती है, ताकत बढ़ती है, गर्मी बढ़ती है। तो इसको मैं इतना कहूंगा कि हमको जरूर नियमित रूप से थोड़ी सीमित मात्रा में सेवन अवश्य करना चाहिए।
जी।
एक अक्सर मैं बताया करता हूं अमृत भोज, जिसमें मूंग, मोठ, मसूर की दाल और मूंगफली भी है, तिल।
हम्म।
हम इसको अंकुरित करके खाएं तो ये बहुत ज्यादा लाभ देती है। तो हमको अमृत भोज के उसमें भी इसका सेवन बहुत अच्छा लाभ हमारे शरीर के लिए देता है।
आप एक बार सर एक बार डिटेल में बताएंगे कि अमृत भोज कैसे बनाएं और उसमें क्या-क्या डालें और कितना डालें?
अमृत भोज के लिए हमने पहले भी कई बार बताया, तिल,
हम्म।
मूंग, मूंग की दाल, मोठ, मसूर और इसके अंदर थोड़ा सा हम इसको अंकुरित कर लें और अंकुरित होने के बाद इसमें मूंगफली के दाने मिला दें, उसको भी भिगो के रख दें।
हम्म, कच्ची मूंगफली।
हाँ, और साथ में स्वाद के हिसाब से इसके अंदर हम सौंठ, काली मिर्च, सेंधा नमक, टमाटर, जो हमको अच्छा लगता हो, गाजर, चुकंदर इत्यादि, पत्ता गोभी मिला करके प्रातः काल खूब जी भर के हम जितना खा सकते हैं उतना नाश्ते में करें। तो धीरे धीरे आप तीन चार दिन में तो हमको कभी लगता है कि पेट में मरोड़ आ रही है, लेकिन चार पांच दिन के बाद हमारा बाउल मूवमेंट बहुत स्ट्रांग होता है, पेट की डाइजेस्टिव ट्यूब बिल्कुल प्रॉपर रूप से क्लियर होती है और हमको इससे बहुत बेनिफिट्स मिलते हैं।
हम्म। हम्म।
जिन लोगों की आईसाइट वीक होने जा रही हो, आईसाइट वीक हो रही हो, ऐसे लोगों को भी मूंगफली का सेवन अवश्य करना चाहिए। आपने देखा होगा जो लोग काजू ज़्यादा खाते हैं उनका कोलेस्ट्रॉल बहुत तेज़ी से शूट अप करता है।
हम्म।
ज़्यादा काजू खाने से हमको कॉन्स्टिपेशन होने के चांस रहते हैं, पाइल्स के बनने के चांस रहते हैं। लेकिन यदि हम इसको 50 से 100 ग्राम तक खा लें तो कहीं किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं है और हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल मेंटेन रहता है।
मतलब मूंगफली 50 से 100 ग्राम आप खा सकते हो, मेंटेन रहेगा।
बिल्कुल
लेकिन सर आपने कहा ना कि काजू खा के लोगों का कोलेस्ट्रॉल तो बढ़ता ही है, कॉन्स्टिपेशन भी होने लगता है।
जी।
लेकिन हमने देखा है कि मूंगफली खाने के बाद भी, क्योंकि मूंगफली होती है पौष्टिक और गर्म नेचर की होती है, तो इसको ज्यादा खाने के बाद भी लोगों को कॉन्स्टिपेशन हो सकता है क्या?
लेकिन ज़्यादा मैंने कहा ना, एक 50 से 100 ग्राम, यदि आप 250-300 ग्राम खा लोगे तो नुकसान देगी।
हम्म। नुकसान देगी।
और इसका यदि सर्दियों में असली आनंद लेना हो तो आप गुड़ में मिला करके आप सेवन करो। बहुत से लोगों को आपने देखा होगा जब कोल्हू में गुड़ बनता है तो वह अपने स्वाद के हिसाब से मूंगफली इत्यादि ले जा करके गुड़ बनवा करके उसको खाते हैं, तो उससे इसके गुण बहुत तेजी से बढ़ जाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सर्दियों में यदि हम गुड़ में मिला करके इसको सेवन करें तो शरीर में जान आती है, कमजोरी दूर होती है और हमारा पाचन तंत्र बहुत अच्छा बनता है।
तो जिन लोगों के शरीर में हीट जनरेट होती है, यानी जिनका पित्त दूषित होता है, बढ़ा हुआ होता है, तो क्या उनको ये मूंगफली खानी चाहिए?
सीमित मात्रा में।
तो सर नॉर्मल आदमी के लिए तो पचास सौ ग्राम हो गई, लेकिन जिसका पित्त बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है
तो उसको 10-20 ग्राम से ज़्यादा सेवन नहीं करने चाहिए। साथ में यदि हम इसके सौंफ का सेवन करें, सौंफ, तो ये हमको नुकसान नहीं देगी।
सौंफ,
तो हम इसको सौंफ के साथ सेवन कर सकते हैं या इसको खाने के बाद सौंफ खाएं तो हमारा पित्त विकृत नहीं होगा।
और क्या सर रात के टाइम में, क्योंकि हम रात के टाइम पे वीडियो बना रहे हैं और रात के टाइम में मूंगफली की बात कर रहे हैं, तो आप ये भी बताइए कि क्या रात के समय या सूर्यास्त के बाद मूंगफली खाना सही है या गलत है? क्योंकि पौष्टिक है, देर से पचती है, और वैसे भी आयुर्वेद में तो सूर्यास्त के बाद भोजन मना ही किया गया है, तो क्या मूंगफली खा सकते हैं?
मूंगफली खा सकते हैं लेकिन कम मात्रा में।
हम्म।
ये चीज़ें यदि हम भोजन से पहले शाम के समय लें तो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म।
और इसकी एक खूबी और भी है, जिन लोगों के खून में थक्का नहीं बनता, आपने देखा होगा किसी किसी आदमी को चोट लग जाए तो उसका खून बहता रहता है, बहुत पतला हो जाता है।
हम्म। मतलब बहुत पतला हो जाता है खून।
ऐसे लोगों के लिए मूंगफली किसी वरदान से कम नहीं है।
हम्म।
उससे सेवन से नियमित रूप से सेवन करें तो खून का थक्का बनने लगता है, ब्लड का लॉस नहीं होने लगता।
सर मूंगफली तो गर्म होती है, इसलिए वो सर्दियों के मौसम में आती है, क्योंकि उस सीजन के हिसाब से मूंगफली में जो गुण पाए जाते हैं वो हमारे शरीर को इलनेस से वेलनेस की तरफ ले जाने के लिए बहुत जरूरी हैं। लेकिन मूंगफली अब पूरे साल अवेलेबल है। लोग मूंगफली का peanut butter खाते हैं, गर्मियों में भी खा रहे हैं, मूंगफली वाली नमकीन गर्मियों में खा रहे हैं, कच्ची मूंगफली को वो लोग भून के गर्मियों में खा रहे हैं। तो क्या मूंगफली को गर्मी के मौसम में खाना हमारे सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है क्या?
आयुर्वेद में एक बहुत अच्छी बात कही, नित हित मित भोजन करे, ऋतुचर्या अनुकूल, स्वस्थ रहे औषध बिना सर्वोन्नति का मूल।
हम्म।
नित यानी कि नित्य, हित जो हितकारी हो, मित जो मन को भाने वाली हो, ऋतुचर्या अनुकूल, हमको भोजन अपना ऋतु के हिसाब से करना चाहिए। जो चीज सर्दियों में आती है हमको सर्दियों में ही सेवन करनी चाहिए। जैसे मूंगफली की तासीर गर्म है, गर्मियों में इसको हमको अवॉइड करना चाहिए।
हम्म।
आपने देखा होगा तरबूज बारह महीने मिलने लगा, दिल्ली के बाहर तो बारह महीने तरबूज मिलता है।
हाँ।
तरबूज बहुत ठंडा होता है।
ये लू का फल है, गर्मी का फल है। यदि हम सर्दियों में इसको सेवन करते हैं तो जुकाम और शरीर में दर्द होने के बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं।
जी।
तो हमको सर्दियों में ही इसका सेवन करना चाहिए। और मैं आपको एक बात और कहूँ, इस मूंगफली के अंदर कैल्शियम प्रचुर मात्रा में है, जिसके कारण हमारी हड्डियां मजबूत बनती है। दूसरा, हमारी बॉडी को ये जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको एक्टिव करता है। खास तौर से जो व्यक्ति नियमित रूप से मूंगफली का सेवन करे उसको डायबिटीज के चांस कम हो जाते हैं।
जैसे डायबिटीज में फायदेमंद है।
जी।
और सर अगर हड्डियों के लिए फायदेमंद है तो हमारे दांतों के लिए भी फायदेमंद है।
दांत, बिल्कुल, दांतों में भी बहुत फायदा देगी, क्योंकि जो व्यक्ति इसको नियमित रूप से खाएगा, कैल्शियम और फास्फोरस इसके अंदर है, तो हमारी हड्डियां इसके खाने से मजबूत बनती हैं।
सर हम बचपन से एक बात सुनते आ रहे हैं कि मूंगफली खाने से खांसी होती है या जिनको ज्यादा खांसी है वो मूंगफली का सेवन ना करें, ऐसा क्यों?
ये इसके छिल छिले हुए दाने हैं।
हाँ जी।
कई बार इसका छिलका इसका छिलका हमको उतार कर ही सेवन करना चाहिए।
जी।
इसका छिलका कई बार गले में चिपक जाता है, तब हमको खांसी होती है।
हम्म। मतलब लाल वाला जो उसके बाहर होता है।
लाल वाला जो छिलका है इसको निकाल देना चाहिए, तब हमको इसको चबा कर खाना चाहिए। यदि हम बिना छिलके के खाएंगे तो खांसी हो नहीं सकती।
हम्म।
कई बार हम इसके खाने के बाद ठंडा पानी पी लेते हैं, तब भी खांसी के चांस बन जाते हैं। तो हमको इसके खाने के बाद ठंडा पानी का सेवन नहीं करना चाहिए।